हम सोच रहे थे कि हमारे haryana का विकास होगा या हमारा haryana का एक ही ज़िला है लगभग जिसकी साक्षरता दर थोड़ी कम है। सबसे कम साक्षरता दर 2011 में दर्ज की गई haryana के नूंह ज़िले की। हम सोच रहे थे यहाँ पे साक्षरता दर है, कंप्यूटर लिटरेसी है या न्यू टेक्नोलॉजिकल डेवलपमेंट देखने को मिलेंगे, क्योंकि ये ज़िला गुरुग्राम से टच होता है। गुरुग्राम में प्रति व्यक्ति आय haryana में सबसे ज़्यादा है, आठ लाख साढ़े आठ लाख के अराउंड का आंकड़ा दिखाते हैं और सबसे कम प्रति व्यक्ति आय का आंकड़ा नूंह में है, जबकि दोनों बहुत ही ज़्यादा पास में है, एक दूसरे की बॉर्डर से सटे हुए हैं। और गुरुग्राम है, वहाँ पे एस ई जेड भी है, स्पेशल इकोनॉमिक जोन भी है, इसके अलावा मेट्रो भी सबसे पहले आई थी। मेट्रो के अलावा भी अभी भी मेट्रो के बहुत सारे यहाँ पे प्रोजेक्ट काम कर रहे हैं, मारुति सुजुकी का प्लांट है, कई सारी इंडस्ट्रियल और इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन भी है, लाइक जैसे इंटरनेशनल सोलर ऑर्गेनाइजेशन भी है यहाँ पे, I S A आप लोग जानते होंगे इंटरनेशनल सोलर अलायंस के नाम से। तो नूंह के अंदर विस्तार की आकांक्षा थी हमारी और नीति आयोग ने भी आकांक्षी जिलों में शामिल किया था इस जिले को ताकि यहाँ पे भी कुछ विस्तार हो, लेकिन देखने को कुछ उलट मिल रहा है। ये जो तस्वीरें आपको दिखाई दे रही है ये नूंह के, अ, फिलहाल जलते हुए नूंह की तस्वीरें हैं और ये घटना कोई एक दिन की नहीं है। इस पर मैंने एक छोटा वीडियो पहले भी कवर किया था। ये वीडियो अभी यूं मानिएगा कि लगभग तीन दिन हो चुके हैं। अब ये घटना ना केवल नूंह की है बल्कि अब तो पड़ोसी जिले में भी भड़क चुकी है, मतलब गुरुग्राम और पलवल के अंदर भी हालात बहुत गंदे हो चुके हैं। कहानी क्या है इसके बारे में शॉर्ट में आप लोगों को मैंने यहाँ पे बताया था। अब की यहाँ पे हालात क्या हो रहे हैं, अब तक यहाँ पे टोटल छह लोगों की मौत हो चुकी है। यहाँ पे <clears throat> छह लोगों की मौत हो चुकी है। गाड़ियों की संख्या जो पहले तीस चालीस थी, लगभग डेढ़ सौ के आसपास अब गाड़ी या साधन जो है ना वो जलाए जा चुके हैं आपके। यहाँ पे कर्फ्यू है, आज के दिन में भी कर्फ्यू है। यहाँ पे मंडे को ये घटना होनी लगभग स्टार्ट हुई थी, मंडे, ट्यूसडे और आज वेनसडे होने को जा रहा है, मतलब तीन दिन हो गए हैं। तो यहाँ पे लगातार तीन दिनों से इंटरनेट तो बंद है ही है। इसके अलावा यहाँ पे ये घटना तो आप लोगों को देखने को मिल ही रही है। इसके अलावा गुरुग्राम, अ, के अलावा मतलब ये सॉरी नूंह के अलावा गुरुग्राम और पानीपत है, इसके अलावा आपका जो पलवल है यहाँ पे भी ये दंगे भड़क रहे हैं। इस प्रकार की कुछ फोटो है। पैरामिलिट्री फोर्सेस ने जो है ना बेसिकली गुरुग्राम से बादशाहपुर के बीच में जो फ्लैग मार्च है वो भी निकाला है। haryana में वैसे तेरह कंपनी अभी फ़िलहाल के लिए पैरामिलिट्री की तैनात कर दी गई है और पुलिस की लगभग तीस कंपनियां और हमारे जो केंद्रीय सुरक्षा बल है उसकी लगभग बीस कंपनियां तैनात की गई है। और सेंट्रल फोर्स की पलवल में तीन कंपनी अभी की भी काम कर रही है। नूंह के अंदर तो टोटल तेरह से चौदह कंपनियां अभी वर्तमान में काम कर रही है यहाँ पे, ठीक है।
इन नौ जिलों के अंदर ये ज़्यादा अभी के लिए हिंसा है। यहाँ पे धारा 144 लागू है। ये नौ जिले कौन से हैं? इन नौ जिलों के अंदर से एक तो जिला आता है, कौन सा आपका एक जिला है नूंह है ये, ठीक है ना। एक है गुरुग्राम, एक है पलवल, झज्जर और एक फरीदाबाद, रेवाड़ी, पान, सोनीपत, पानीपत, महेंद्रगढ़, इन सब में 144 धारा लागू है। इंटरनेट नूंह गुरुग्राम के गुरुग्राम के अंदर कुछ हिंसाग्रस्त इलाके हैं वहाँ पे बंद है। पलवल, फरीदाबाद में भी इंटरनेट आ, की सुविधा है वो भी बंद है। एमएमएस की सुविधाएं हैं वो भी बंद कर दी गई है। और ये वहाँ पे ही है जहाँ पे हिंसा ज़्यादा भड़की हुई है। स्कूल भी बंद है यहाँ पे, जिनके एग्ज़ाम होने थे एक दो अगस्त को दसवीं के या जो डीएलएड की एग्ज़ाम होने थे वो सब एग्ज़ाम रद्द कर दिए गए हैं, ठीक है ना। बसें हैं वो भी बंद चल, मतलब जैसे रेवाड़ी डिपो से गुरुग्राम के सोहना, यूपी के आगरा, मथुरा, अलीगढ़ की बसों का संचालन है वो भी बंद है। सौ से ज़्यादा लोग हैं वो जख्मी हो चुके हैं। प्रशासन की संपत्ति को तो बहुत नुकसान पहुंचा ही पहुंचा, के अलावा पब्लिक जो संपत्ति है, पब्लिक प्रॉपर्टी है, उनको भी बहुत नुकसान हुआ है। ये फोटो मानेसर की है। यहाँ मंगलवार को हिंसा हुई थी और विरोध में स्थानीय लोगों ने चक्का जाम कर प्रदर्शन किया था। ये फोटो नूंह के पास बादशाहपुर इलाके में मंगलवार को दंगाइयों ने एक दुकान का निशाना बनाया, जम के यहाँ पे तोड़फोड़ की थी। इसके अलावा ये फोटो है नूंह में सोमवार को जो आगजनी हुई थी वहाँ पे गाड़ियों को जला दिया था। प्रशासन की गाड़ी है जहाँ पे एक ये एसएचओ लिखा दिख रहा है, ठीक है, और इनको पुलिस ने उठा के एक साइड सड़क के किनारे किया है। डेढ़ सौ से ज़्यादा व्हीकल जो है ना यहाँ पे जला दिए गए हैं अभी के लिए। ये फोटो नूंह की है। मंगलवार को एक कस्बे में सड़कों पर जगह जगह जली बाइक और कारें देखी गई थी। मतलब ऐसा नहीं है एक है, कई सारी बाइक, कई सारे कारें जली हुई देखी गई थी। अभी भी सड़क के पूरी तरीके से साफ नहीं हो पाई है। ये वाली फोटो गुरुग्राम की है। यहाँ मंगलवार को एक दुकान को ही जला दिया पूरी पूरी, ठीक है। एक यहाँ पे स्कूल बस को भी जलाया गया था जिसमें बच्चे थे कि नहीं थे अभी तक उसकी खैर पुष्टि हुई है कि नहीं हुई है। एक्चुअली सारा जो मामला था वो इस वीडियो का था। ये वीडियो बड़ा वायरल हो रहा है मोनू मानेसर नाम से। उन्होंने कहा कि अब जब बोल ही दिया तो आना पड़ेगा, स्वागत नहीं करोगे हमारा, हम आ रहे हैं दोनों। एक्चुअली यहाँ पे एक यात्रा निकलती है और ये ब्रिज यात्रा हर साल निकाली जाती है। यहाँ पे तकरीबन जून जुलाई महीने के अंदर निकाली जाती है। और इस यात्रा का रूट जो है ना वो है शिव मंदिर फिरोजपुर झिरका, उसके बाद में बड़कली चौक, उसके बाद में नल्लेश्वर मंदिर, मतलब शुरुआत तो नलेश्वर मंदिर से होके ये शिव मंदिर फिरोजपुर झिरका के बीच में ये यात्रा है। नलेश्वर मंदिर से जो है ना ये यात्रा निकाली गई थी। मंदिर में तकरीबन 600 मीटर दूर जो है ना हिंसा भड़क गई थी। ये उपद्रव जब स्टार्ट हुआ था तकरीबन तब उस टाइम पे 4000 श्रद्धालु मौजूद थे और मंदिर तीन तरफ से पहाड़ियों से घिरा हुआ है, तो 100-150 लोग जो है ना वो पहाड़ियों से फायरिंग कर रहे थे। लगभग रात आठ बजे तक लोगों को जो है ना मंदिर से रेस्क्यू किया गया। हो सकता है कुछ लोग अभी भी उम्मीद है कि यहाँ पे फंसे हो सकते हैं।
ये वीडियो से क्यों हुआ सर ऐसा? क्योंकि उसका कारण मैंने एक दिन पहले भी तुम्हें शेयर किया था कि मोनू मानेसर ने दो आ, जो मुसल मुस्लिम लोग थे उनको भिवानी के अंदर एक बोलेरो गाड़ी के अंदर जिंदा जला दिया था। बहुत मार पिटाई की थी उनके साथ में उनको, और उन कोई गो हत्या से संबंधित मामला था वो, ठीक है। अच्छा, इसके अलावा मुख्यमंत्री जी का क्या कहना है इस पे? मुख्यमंत्री जी कहते हैं कि मैं लोगों से प्रदेश में शांति बनाए रखने की अपील करता हूं, दोषियों को किसी भी कीमत पे बख्शा नहीं जाएगा, उन पर सख्त कार्रवाई की जाएगी। और जो विश्व हिंदू परिषद है, इनके जो संयुक्त महामंत्री है डॉक्टर सुरेंद्र जैन, इनका कहना है कि यह दंगा पहले से ही प्लान्ड था, ना कि इस वीडियो का कोई कारण था। वीडियो का कोई कारण नहीं था, क्योंकि उन्होंने तो वीडियो एक दिन पहले बनाई थी, तो इतने सारे पत्थर या इतने सारे मतलब हथियार वगैरह इकट्ठा करना, ये कोई पहले से दस पंद्रह दिन का पहले का ही प्लान था ये। तो इस यात्रा के रूट पर सभी ट्रैक में पत्थर थे और भीड़ ने गाड़ियों में पेट्रोल बम से आग लगाई है और इन्हीं को भी पहले से ही तैयार करके रख रखा था, क्योंकि ये कुछ घंटों का काम तो हो नहीं सकता है। आलोक कुमार जो कि कार्यकारी अध्यक्ष है विश्व हिंदू परिषद के, इन्होंने ये कहा था कि ये सूचना थी कि वे संवेदनशील इलाका है, मुझे आश्चर्य है कि सरकार ने पर्याप्त व्यवस्था क्यों नहीं रखी। मैं मानता हूं कि यह इंटेलिजेंस की चूक है, सरकार को ए, मतलब ये संवेदनशील इलाका था, सरकार को थोड़ी सी इसमें बेसिकली कोताही बरतनी चाहिए थी। इन नौ जिलों के अंदर अभी फिलहाल के लिए धारा 144 है, पाँच छः छः लोग मर गए हैं, आंकड़ा अलग अलग है, सत्तर लोगों को हिरासत में ले लिया गया है, चवालीस एफ आई आर कर दी गई है एक अगस्त तक के आंकड़ों में। नूंह haryana का जो मैप में आपको दिख रहा है तकरीबन 1.53 लाख हेक्टेयर इसका एरिया है। यहाँ पे 10.89 लाख जनसंख्या है, 5.71 लाख जो है ना इसमें पुरुष है, 5.18 लाख महिलाएं हैं इसमें। एक्चुअली सेक्स रेशियो बहुत अच्छा है इस जिले का। हिंदू इसमें एक्चुअली माइनॉरिटी में है, बस यही तो सारा क्लेश है समझिएगा। 3.5 लाख है और मुस्लिम 7.39 लाख है। इसको अब लोग मिनी पाकिस्तान के नाम से पुकार रहे हैं मुस्लिम ज़्यादा होने की वजह से। 411 गांव हैं, 317 पंचायत है, पांच कस्बे हैं यहाँ नूंह के अंदर, ठीक है। अब बात यह आती है मुद्दई कि ये जो हिंसा भड़की है, ये सारा जो खेल हुआ है, ये धर्म धार्मिक आधार पे है। ये न जाने क्यों ये बात कब तक समझ में आएगी हमें या हमारी सरकार को या हमारे ओवरऑल पूरे कल्चर को कि धर्म के लिए कट्टरता दिखाने से कितना ज़्यादा नुकसान हो रहा है। हम टेक्नोलॉजिकल डेवलपमेंट चाह रहे हैं, हम चाह रहे हैं कि नई से नई एडवांस चीज़ें हों, रोड अच्छे हों, मॉल अच्छे हों, बिजनेस हमारा अच्छे अच्छा ग्रो करे, देश दुनिया में पड़ोसी के अंदर जो ना कुछ अच्छा माहौल बैठे। इलेक्शन सर पे है, न जाने क्यों इतनी सिक्योरिटी क्यों नहीं है। ऐसा माना जा रहा है यहाँ पे जो एसपी थे वो छुट्टी पे थे, फिर पड़ोस के ज़िले के यानी कि पलवल ज़िले के एसपी को एक्स्ट्रा चार्ज दिया गया था। उन्होंने कहा कि हमने 900 पुलिस वाले यहाँ पे तैनात कर रखे थे, तो फिर 900 पुलिस वाले गए कहाँ पे? अब इतने पुलिस वाले थे तो इतना दंगा हुआ कैसे, कैसे मतलब ये सब नुकसान हुआ है। हालांकि जो पुलिस वाले मरे हैं उनको सत्तावन सत्तावन लाख रुपए haryana सरकार ने देने की घोषणा की है।
आपके क्या विचार है इस पे, क्या कहता है आपका मत? एजुकेशन क्या ज़रूरी है? क्या एजुकेशन से या किसी तरीके से इसको रोका जा सकता है? मतलब आप अपना स्वेच्छा से पॉजिटिव विचार रख सकते हैं इसके ऊपर। शुक्रिया, राधे राधे।